नमस्कार आप देखने पुलिस वाला वेब यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचन आईए करते हैं बुलिट्रिंग के शुरुआत जब बुलिट्र के पुश्च इलाकों में सुने घरों को निशाना बना का चोरी करने वाले एक गिरों का पुलिस ने परदाफाश किया है जिसके तीन सजस्चों ने मिलकर अभी तक तेरा घरों में चोरी की थी मुखबी के सुचना पर पुलिस ने तीनों को हिरासत में लेकर सकती से पुश्चाच की तो उन्होंने खमरिया, रांजी, संजीवनी नगर, गोरा, बाजार, तिलवारा, केंट और ग्रामीन चेटों में कुल तीरा वारदातों को अंचाम देने का अपराध कबूल किया है आरोपियों के कब्जे से सुने चानी के जेवर, लाप्टॉप, कैमरा और मुबाइल जब किये गए हैं जिनकी अनुमानित कीमत साथ लाख रुपए के आसपास बताई चारी है पुलिस की पुछताच में आरोपियों ने बताया कि वे पहले चेटों में घूम घूम कर रेकी करते थे और ताला लगे वाले घरों पर नज़र रखते थे रात होने पर दोबारा उन घरों के पास जाते थे और फिर ताला लगा होने की पुष्टी होने के बाद वारदात को अंजाम बेते थे प्लिजबल और क्राइम ब्रांज और अबर किया जा रहा है और इसमें जो जितने भी हमारे फर्यादी हैं और उनसे हम लोग की संपर्क में हैं और जो जो गटना है सामने आ रही है उसके अनुसार कारवग की जा रही है यह लगवा पांस थानों के जो हैं अलग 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 गटना हैं इनका कुलासा इस गैंग दोरा किया गया है यह बैगरांड इनका कुछ खास नहीं है और इनका पेशे वर चोर है यह जो की आदतन रूप से लगातार इलाके में घूंगूं कर सूने मकानों को चिन्नित करत हैं इनके पूर में अभी मामले पंजीबर हैं और अभी वरतमान में लगबक 13 बाहदातों का खुलासा हुआ है लगातार जो है इसमें अपरादियों के पीछे पुलिस लगी वह है और यह जो ट्रेंड है अपरादों का उसमें हमेशा देखा गया है कि जो अपरादियों का जो समय होता है इस समय चोरियों की संख्या में बिद्धी होती है तो उसी हिसाब से उसको चन्वती लेते हुए पुलिस ने अपनी कमर कसी हुई है और लगातार हम अपरादियों को ट्रेक कर रहा है रमजान पर उपर मुस्लिम बाहूल अलाकों में चहल पहल देखी जा रही है रमजान पर मुस्लिम समुदाय 30 दन तक रोज़ा रखकर अल्हा ताला की बादत करते हैं रमजान महीने पर जगा जगा रोज़ा अफ़तार का आईजन किया जाता है जसमें बड़ी संख्या में रोज़ेदार शामिल होकर एक साथ नमाद दा करने के बाद रोज़ा अफ़तार करते हैं जगा जमुना की पहजीब और आपसी भाईचारह देश में बना रहे सभी लोग आपसी भाईचारहिके साथ देश में रहें जबरबुर में रोज़ों द्वारा भारती जन्ता पार्टी के कारकरता के साथ मारपीट के मामले निक तूल पकल लिया है मारपीट के विरोध में भाजपा के कार्यकरताओं ने अधारताल थाने का घेराफ कर प्रदर्शन किया भाजपा के लोगों ने पुलस पिशासन से निश्पक्ष कारवाई किया जाने की मांग की है पिशले दिनों भारती जंता पार्टी के कार्टा कुवरलाल गोटिया के साथ शो कॉल कॉंग्रस पार्टी के लोगों ने मारपीट की थी मारपीट में भाजपा का कार्टा घायल हो गया था जिसकी रिपोर्ट अधरताल थाने में की गई थी रिपोर्ट होने के बाद पुलिस आरोपियों के तलाश कर रही थी आरोपी पुलिस कारवाही से बचने के लिए भाजपा कारकरता पर रिपोर्ट वापस लेने के लिए दवाब बनाया जा रहा है भाजपा कारकरता ने जब रेपोर्ट वापस नहीं ली तो आरोपियों ने उसके खिलाफ भी मामला दर्श करा दिया भाजपा के लोगों ने पुलिस को मामले की जांच कर आरोपियों पर शीखर कारवाही करने की मांग की है भाजपा कारेकरता ने कॉंग्रेस पर सत्ता का गलत इस्तेमाल करने का रूप लगाया है पुलस का इस मामले को लेकर कहना है कि मामले की जांच की जारी है जांच के बाद अनिया मनुसार कारवाही की जाएगी हमारे कारेकरता कुमरलाल गोटिया उसके साथ कुछ लोगों ने मारपीट की थी वो सो कार्ड कांग्रेसी बदमास लोग थे 307 का मामला हरजरेक का मामला बना था मामला भी भी जुडिशली इंपेंडिंग है उस पर कारवाई भी थी उसके बाद उस पर दवा बनाने का बहुत सारा प्रयास किया गया लेकिन उसने बिना डरे पुलिस में शिकायत की पुलिस ने मदद की थी और मदद करने के वाद उसने गवाही भी दिये परन्तो अब उससे बदला लेनी के लिए थे पहले उनों ने एक छूड़ा चाकूबाजी का मददा बनवाय था जिसकी जांच की गई थी और जांच के बाद पाए गया था कि चाकूबाजी की घटना गडबड है परन्तो इसके बाद भी हमने कहा कि पुलिस अपनी कारवाई करे दुबारा कल अपने घर पर बम जैसी कोई चीज़ फोड़ी और जागे जूटी शिकायत पुलिस थाने में की है और इस सपुस्पक जाज के और लिए जाएगे अगर यह बाद का ग्यापन हमने भी धिया है और ऐसा आस्वासन मिला है कि निस्पक जाज की जाएगे एक परसे जो है एक मारपीट का मामला आया था लोस्टोरान कॉंशे 323 का स्व परकन पंजी बदले और आत में फिर जो है कुछ बम बगेरा फोला गया यह सा उसके उपर आरूप लगा था उसमें गई थी पलिस तो उसमें जांच कर रही है जांच के बाद ही पैदाने कारवाई की गए इसी क कारवाई होगी और बाद में कारवाई की बाग दुनिया से खत्म हो रहे हैं इनको बचाने के लिए करोड़ों रुपए पानी की तरह बहाई जा रहे हैं पर शिकारी जंगल के राजा को मौत की घाट उताने से बाज नहीं आ रहे हैं ऐसी एक बड़ी खबर सतना जुले से सामने आई है जसमें जुले के मजगवा रेंज चेतर में एक पूर्ण व्यस्क बाग का शिकार करतीया है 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 कि यह शिकार इमर्ती बीच अंतरगत शिर्भगा वन नरसरी चेतर में हुआ है जहां नरसरी से लेकर वन ने प्राणियों के सुरक्षा में तनात कर्मचारियों को भनक तक ना लगी इसलिए बाग सतना के जंगल में सुरक्षित नहीं है यह हम नहीं मत बाग की तस्वीरे बोल रही है वैसे तो व्यस्क बाग का शिकार करना समाज के लिए बड़ी दुखत ख़बर है जानकारों के मताविक इस इलाके में पी 213-22 बाग की मौजूद की उसका परियाम उन्हें अपनी जान गवा कर भुकतना पड़ता है उसके बाद एधिया और कोई जो जोंते सामील होगा तो प्रया पर लोग सकर एंगों तार यहां पर यह सर भंगा की आरिया कहला था है यह पी नरसरी छेत्र में जरशरी चेत्र सैंसे लगा हुआ दिन स्यूर्थ के लिए कोछ करमचारी भी लगे रहते हैं यहां पर लगता कुछ लोग कुछ लोग ने इसके तार लगाने के अभी तक कोई घटना यहां तक पुराने समय में नहीं आई है कोई चोर मंदर में चोरी करने चाहे और और माथा भी टेक है यह सुनने में भले ही अजीब लगे लेकिन जबलपुर में ऐसी वारदा सिस टीवी कैमरे में कैद हुई है जिसमें नगाब पोश्च चोर एक मंदर में चोरी करने पहुंचे हैं चोरी करने के दौरान चोर बकाइदा माथा भी टेक रहे हैं और अपने गुनाहों की माफी भी मांग रही हैं बेड़ागाट रोडस्ते ट्रिपूर सुन्दरी मंदर में देराथ चोरों ने धावा बोलकर देवी प्रतिमा के जेवर चोरी कर लिए देराथ हुई वारदात के दौरान मंदर के सुरक्षा में तनात दो सेक्यूरिटी गाड़ सो र अधक्ष शिफ पठेल को घटना की जानकारी देर इसके बाद वे मौके पर पहुंचे और सिस्ट्रीवे फूटेश खंगाले जिसमें पूरी वारदात रिकॉर्ट हो गई थी बहरहाल पुलस अब सिस्ट्रीवे फूटेश के अधार पर चोरों की तलाश करने में जुटी ह मंद्र समीती का दक्ष ने बताया कि चोरों ने प्रतिमा का चान्दी का 76 सोने की बेंदी और अन्य जेवर चोरी किया है जिनकी कीमत करीब 4 लाक रुपए है कल रात मंदिर में जो मुख्य मंदिर है उसमें चार लोगों ने लगबख वहां पर चोरी करी है इसमें मंदिर में गार्ड दो बैठे थे वहां पर जो मौके पर सोते बेपाए गये हैं और ताला तोड के जो छत्री होती है उसको चुराय गया है जो पुरा गटना का जो तरीका है और जो सीन ओफ क्राइम है उसको देखते वे हमें लगता है कि यह किसी प्रोफेशनल गैंग का काम है जो जिसका बाहर से हो सकता है मूव्मेंट हुआ हो तो उस संब्द में जो भी पुराने शातिर चोर हैं और जो निका वार्दात करने का तरीके ऐसे हैं उनके संब्द में पूस्ताच कर रहा है जो गया माहिल है वह लगबग आज प्राता है लगबग धाई बजे हमारे पास फोन आया मंदर से कर्मचारी का कि यह रात में चोर अभी कुछ दिर पहले चोर आए हुए थे और कुछ सामान चुरा के लेगा गर्वगरह में घुसे हुए थे ताला काट करके तो मैंने तत्काल इसकी सूचना थाना प्रवारी भेडा घाट, CSP भेडा घाट, बरगी CSP जो होते हैं इनको दी कि आप तत्काल सक्री हुई है और मंदर में ऐसी ऐसी घटना हो गई है और मैंने भी तत्काल तयार हुआ और अपने समीती सदस्यों को भी इसकी सूचना थी उसके बाद SDM को सूचना थी और जब यहां पर पहुचा तो मेरे पहुचने से पहले पुले से यहां पर पहुच चुकी थी और चूकि CCTV कैमरे हमारे लगे हुए हैं पूरे मंदर परिसर में 16 CCTV कैमरे हैं जिन मैंसे 15 कैमरे चल रहे हैं लेकिन चोरों ने बदमासी करते are living जहां से उन्होंने प्रफेस किया पिछवाणी से स्षाнов्य सुसियों सीसी टीवी कैमरे हमारे लगे हुए त्टीन केमरे उनने बंद किया और बंद करने के बाद貌स में पहले उन्होंने पूरे मनदर पर ही सर्का मौईना किया जो CCTV कैमरे में देख आता है अन्यार के चा कैते हैं कटर अपन वोगगरा है उनके चोरों के हातमे है और उस से उनने इत्म नाहं से बंन्दिर के, जो गर्भेः है गर्भेः, कि उत्तर दिसा वाले झोघ जो हमारा निकासी है, ठाले भाखने काटए। पर पर उसके अंदर एक और ग्रिल है, उसका भी उनने ताला काट रखा और अंदर प्रिवेस कर गяться एक सोने का इस प्रिकार से तीनelve माई के सिरके ऊपर जो छत्र लगे हुए हैं ऐसी बारा जो थे और चांदीों में और तीन चत्र उसमें सॉने के थे वो उन्होंने काटे वो काट करके वो एक चादर भी लेके आई हुए थे उसमें CCTV में कैमरे में दिख रहा है कि वो चादर उन्होंने बिछाया और काटके वो उसमें गठरी बांधी और गठरी बांध करके वो ले गए उसमें माई का तिलक जो है वो सौने का और एक बिंदी स जबरपुर बेलबाग के कंजर मोहले में एक चार वर्षिया बोध बालिका को पडूस में रहने वाला 17 वर्षिया के शोर टीवी पर काथून दिखाने का प्रलोबन देकर अपने घंडे गया और फिर वहां उसके साथ दुशकर्म का प्रयास किया पिरत बच्ची किसी तरह ब माने के शोर के खिलाफ बेल बाग थाना पुलस में शिखायाहाण डज करवाई है पुलस ने बच्ची की मां के शिखायट जहां से था ना कोथवाली पुलिस और स्वाट टीम ने पकड़ी नकली और अवैद शराब जिसमें 11,000 क्वाचर और 550 लीटर केमिकल नकली रहपर और बारकोच परच्य इत्यादी सामान पकड़ा गया है एक लीटर केमिकल में तीन लीटर पानी मुला का शराब बनाई जाती थी फिर उसे नकली बोतल में पैक करके बेचा करते थी इसके अनुमानित राशी 5,50,000 है जिसमें एक व्यक्ति को पकड़ लिया गया है वाकि तीन फरार है जिन्हें जल्द ही पकड़ लिया जाएगा विसे वर्तमान समय से वरिष्ट पुल सदिक्षिक डॉक्टर ओपी सिंग के रेतरत्व में शेहर कुतवाज संजे सिंग और स्वाट टीम प्रभारी विजय पान्डे लकातार खुलासे करते चले आ रहे हैं जिसके कारण अपराधियों के हुसले पस्त पड़ गए हैं और बुलिटिन में फिलाल इतना ही और भी खबरों के लिए आप देखतो रहिए पुलस्वारा वैब नियूज